नमस्कार, मैं हूं प्रियंका। शंखनाद हिंदी समाचार में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर।
चंद्रपुर के तत्कालीन शिक्षा अधिकारी कल्पना चव्हाण निलंबित। विधायक सुधाकर अडबाले के तारांकित प्रश्न के बाद कार्रवाई। निलंबन की कार्रवाई से अधिकारी वर्ग में हलचल। चंद्रपुर के तत्कालीन माध्यमिक शिक्षा अधिकारी श्रीमती कल्पना चव्हाण को उनके कार्यालय के दौरान की गई अनियमितताओं की जांच के आधार पर तुरंत निलंबित करने और उनकी संपत्ति की एसआईटी के माध्यम से जांच करने की मांग विदर्भ माध्यमिक शिक्षक संघ के सर कार्यवाह और विधायक सुधाकर अडबाले ने वर्ष 2024 के मानसून सत्र में तारांकित प्रश्न के माध्यम से की थी। एक सप्ताह में उनका स्पष्टीकरण प्राप्त होते ही निलंबित करेंगे, ऐसा स्पष्ट उत्तर शिक्षा मंत्री दीपक केसरकर ने सदन में दिया था। उसी के अनुसार स्कूली शिक्षा और खेल विभाग के सह सचिव ने चंद्रपुर की तत्कालीन शिक्षा अधिकारी श्रीमती कल्पना चव्हाण को शासकीय सेवा से निलंबित करने की कार्रवाई की। इस कार्रवाई से स्कूली शिक्षा विभाग के अधिकारियों में हलचल मच गई है। चंद्रपुर के माध्यमिक शिक्षा विभाग में श्रीमती कल्पना चव्हाण तीन साल पहले नियुक्त हुई थीं। उनके कार्यकाल के दौरान जिले के कई शिक्षक और शिक्षेतर कर्मचारियों के मामले लंबित रखे जा रहे थे। विदर्भ माध्यमिक शिक्षक संघ की ओर से विधायक अडबाले के नेतृत्व में उनके खिलाफ कई बार आंदोलन किए गए थे। उस पर विदर्भ माध्यमिक शिक्षक संघ के सर कार्यवाह और विधायक सुधाकर अडबाले ने शिक्षा अधिकारी कार्यालय की जांच की मांग की थी। उनकी शिकायत पर नागपुर के शिक्षा उप निदेशक के जांच दल ने शिक्षा अधिकारी कार्यालय की जांच की, जिसमें उन्हें दोषी पाया गया। इस पर मानसून सत्र में तारांकित प्रश्न उठाकर विधायक अडबाले ने शिक्षा अधिकारी को तुरंत निलंबित करने और उनकी संपत्ति की एसआईटी की जांच कराने की मांग 5 जुलाई 2024 को सदन में की थी। कल्पना चव्हाण को स्पष्टीकरण देने के लिए नोटिस भेजी गई थी। इस नोटिस का उत्तर मिलने के बाद एक सप्ताह में निलंबित करने का निर्णय लिया जाएगा, ऐसा उत्तर राज्य के स्कूली शिक्षा मंत्री दीपक केसरकर ने सदन में दिया था। इसके बाद भी इस मामले को लेकर विधायक अडबाले लगातार प्रयासरत थे। कल स्कूली शिक्षा और खेल विभाग के सह सचिव ने चंद्रपुर की तत्कालीन शिक्षा अधिकारी श्रीमती कल्पना चव्हाण को शासकीय सेवा से निलंबित करने की कार्रवाई की। इस सरकारी आदेश की तिथि से उन्हें शासकीय सेवा से निलंबित किया जा रहा है और अगले आदेश तक वो निलंबित रहेंगी, ऐसा आदेश में कहा गया है। इस कार्रवाई से स्कूली शिक्षा और अन्य विभागों के अधिकारियों में हलचल मच गई है।
आज के हिंदी समाचार में बस इतना ही। फिर मिलेंगे देश भर में घटित अहम खबरों के साथ।